Welcome to the our channel Sombir Guru ji. Sombir Guru ji channel पर आपका हार्दिक स्वागत है। अभी तक जो हमारी लास्ट वीडियो आई थी उसके अंदर भाई हमने किसके बारे में स्टडी किया था? हमारा कनकेव लेंस के बारे में। किसके बारे में स्टडी किया? कनकेव लेंस के बारे में। कनकेव लेंस के अंदर या डाई कन, कन्वेक्स लेंस के अंदर, कनकेव या कन्वेक्स लेंस के अंदर जो हमारे फार्मूलेज हैं, कौन से फार्मूले? वही फोकल लेंथ निकालने वाले और मैग्निफिकेशन वाले। वो जो फार्मूले हमारे वो क्या रहते हैं? सेम रहते हैं, इसीलिए हम उनको बार बार स्टडी नहीं करेंगे। अगर आपको वो फार्मूले अभी तक आपने स्टडी नहीं किए तो मैं आपको आई बटन पे लिंक प्रोवाइड करा देता हूं, आप वो फार्मूला वहां से देख सकते हैं। ठीक है, वहां से वो फार्मूले वो फार्मूले सेम रहते हैं। ठीक है, क्या रहते हैं? सेम रहते हैं, उनके अंदर कोई भी चेंजेस नहीं आता, चाहे मैग्निफिकेशन का फार्मूला हो हमारा या फोकल लेंथ का, फार्मूले सेम रहेंगे। लेकिन फोकल लेंथ की वैल्यूज या यू या वी की वैल्यू वो हमें पता है चेंज होती हैं। क्या होती हैं? चेंज होती हैं। हमें पता है कि कन्वेक्स लेंस, कौन सा लेंस? कन्वेक्स लेंस, या हम कन्वर्जिंग लेंस भी बोलते हैं जिसको, उसकी जो हमारी फोकल लेंथ होती है, किसकी? कन्वेक्स की या कन्वर्जिंग लेंस की, वो क्या होती है? पॉजिटिव होती है। कन्वेक्स लेंस की कैसी होती है? पॉजिटिव होती है। और कनकेव लेंस की जो फोकल लेंथ होती है हमारी वो कैसी होती है? नेगेटिव होती है। ठीक है, इसके अंदर यही चेंजेस आता है, यानी कि जब भी आप वैल्यूज पुटअप करो तो एफ की वैल्यू प्लस और माइनस कब पुटअप करनी है वो आपको पता होना चाहिए। मैं भी नोट भी करवा दूंगा आपको। ठीक है, उसके बाद जो हमारा टॉपिक आता है नेक्स्ट, इन सब के बाद वो आता है power of a lens. Power of lens क्या है? किसी भी लेंस की हम जब पावर निकालते हैं तो वो पावर बताई जाती है उसकी कन्वर्जिंग या डाइवर्जिंग, यानी कि कोई लेंस हमारा किसी भी रे ऑफ लाइट को कितना ज्यादा कन्वर्ज करता है या कितना ज्यादा डाइवर्ज करता है। अगर कनकेव लेंस है हमारे पास, कौन सा लेंस है? कनकेव लेंस है, तो वो क्या करता है? डाइवर्ज करता है, यानी कि वो जितना ज्यादा डाइवर्ज कर सकेगा, कौन सा लेंस? कनकेव लेंस, तो उसकी डाइवर्जिंग पावर क्या होगी? ज्यादा होगी, यानी कि वो ज्यादा डाइवर्ज कर पाया। और अगर हमारे पास कन्वेक्स लेंस है तो कितना ज्यादा कन्वर्ज करता है किसी भी लाइट को, तो उसकी पावर क्या होती है? ज्यादा होती है। अब ये डिपेंड किस पर करती है, कन्वर्जिंग या डाइवर्जिंग, यानी लेंस जो हमारी वो पावर जो हम बोल रहे हैं power of lens, वो डिपेंड करती है हमारी फोकल लेंथ के ऊपर। किसके ऊपर लेंथ डिपेंड करती है हमारी? फोकल लेंथ के ऊपर। कैसे करते हैं वो हम अभी समझते हैं। सबसे पहले डेफिनेशन, जैसा कि मैंने आपको बताया, POWER OFALENSE क्या बताती है हमें? POWER OFALENS, the POWER OFALENS is a measure of degree, यानी कि हम मेजर करते हैं किसको? डिग्री ऑफ कन्वर्जेंस। किसको? कि कोई कितनी कन्वर्ज करी, किसने? जो लेंस है हमारा कन्वर्ज कौन सा करता है हमारा? कन्वेक्स लेंस कन्वर्ज करता है। तो हम यहाँ पे कन्वर्जिंग की बात कर रहे हैं तो किस कौन करता है हमारा? कन्वेक्स लेंस करता है, इसलिए यहाँ पे कन्वेक्स लेंस आएगा हमारा। कौन सा लेंस आएगा? कन्वेक्स। और अगर डाइवर्जेंसी अगर of light rays falling on it, यानी कि कोई भी चीज कितना ज्यादा कन्वर्ज होती है या डाइवर्ज होती है। एग्जाम्पल लेते हैं, अगर हमारे पास एक लेंस लेते हैं हम, कौन सा लेंस है ये हमारा? कन्वेक्स लेंस है। कौन सा लेंस है ये? कन्वेक्स। ये लेंस भी हमारे पास कन्वेक्स लेंस। अगर हमारे पास ये प्रिंसिपल एक्सिस है, ठीक है, क्या है? प्रिंसिपल एक्सिस। एक रे ऑफ लाइट आती है पैरेलल से प्रिंसिपल, और ये क्या करता है हमारा लेंस? कन्वर्ज करता है। अगर ये उस रे ऑफ लाइट को यहां पर कन्वर्ज करता है तो यहां पर क्या है इसका? फोकस। क्या है? फोकस। और ऑप्टिकल सेंटर से ये वाला डिस्टेंस क्या कहलाता है हमारा? फोकल लेंथ। ये हम पहले स्टडी कर चुके हैं। अगर ये लेंस हमारा इस रे ऑफ लाइट को यहां कन्वर्ज करने की बजाय ये यहां पर कन्वर्ज कर दे इसको, यानी कि फोकस क्या हो गया हमारा? पास आ गया किसके? लेंस के। तो फोकल लेंथ क्या होगी हमारी? अगर हम इसको देखें तो फोकल लेंथ क्या हो गई? और कम हो गई। क्या हो गई? फोकल लेंथ कम हो गई। तो जिसकी फोकल लेंथ जितनी कम होती है तो उसकी पावर भी क्या होती है? ज्यादा होती है। क्यों? क्योंकि वो जल्दी लाइट को क्या कर रहा है? कन्वर्ज कर रहा है, ज्यादा कन्वर्ज करता है। तो power of lens हमारी, इसको हम P से डिनोट करते हैं। किससे? P से। क्या है हमारी power of lens? किसके रिसिप्रोकल होती है? वन बाई में F के। POWER OFALENS is reciprocal to the focal of length. कि अगर फोकल लेंथ हमारी अगर ये बढ़ेगी, यानी कि अगर ये एक यहां पर फोकस कर रहा है और एक यहां पर करते हैं, दो अलग अलग लेंस, ये तो हमने वैसे माना था, अगर दोनों की फोकल लेंथ अलग अलग होती है, क्या होती है? अलग अलग, एक ज्यादा फोकल लेंथ है एक की, एक की कम है, तो पावर किसकी ज्यादा है? जिसकी फोकल लेंथ कम। क्यों? अगर ये फोकल लेंथ कम होगी हमारी तो पावर बढ़ जाएगी, क्योंकि अगर वन की वैल्यू से अगर आप जितनी ज्यादा बड़ी वैल्यू को डिवाइड करोगे पावर क्या होती जाएगी आपकी? डिक्रीज होती जाएगी। पी क्या है यहां पर? पी क्या है हमारा? POWER of lens. क्या होती है? POWER of lens. एफ क्या है? Focal length.
क्या है? फोकल लेंथ। तो P is the power of lens, focal length. और ये क्या है? रिसिप्रोकल्स है। अगर ये चीज बढ़ती है तो ये क्या हो जाएगी? कम हो जाएगी। ये बढ़ती है तो ये डिक्रीज होगी, ठीक है। और अगर ये डिक्रीज होती है तो ये क्या हो जाएगी? इंक्रीज हो जाएगी। मीन कोई भी लेंस जितना लेंस के पास कन्वर्ज कर सकता है लाइट को या रे ऑफ लाइट को, तो उसकी पावर क्या होती है? उतनी ही ज्यादा होती है। क्या होती है? ज्यादा होती है। ये बात समझ में आई। और जितना वो दूर करेगा फोकल लेंथ बढ़ जाएगी, तो क्या हो जाएगी? उसकी power of lens क्या हो जाएगी? कम हो जाएगी। That's it. ये क्या था हमारा पावर। अब उसके बाद आती है कि यूनिट क्या होती है पावर की। पावर की जो यूनिट होती है हमारी वो होती है डायोप्टर। क्या होती है? डायोप्टर। क्या होती है? Dioptre, D I O P T E R, T R E, dioptre. क्या होती है? डायोप्टर। Power of lens, किसी की भी हम जो निकालते हैं, क्या पावर निकालते हैं, उसकी जो S.I. units है हमारी वो क्या होती है? डायोप्टर हो। और इसको डायोप्टर जो ये हमारी यूनिट है, इसको डिनोट करने के लिए जो लेटर हम यूज करते हैं वो क्या होता है हमारा? Capital D. D. ये क्या था अभी हमारा power of lens. और हाँ, इसके अंदर एक पॉइंट नोट करने की बात है भी हमारे पास, वो क्या कि इसके अंदर जब हमें किसी की भी पावर निकालनी होती है, क्या निकालनी होती है? पावर, तो जो फोकल लेंथ पे डिपेंड करती है। और फोकल लेंथ जो हम मेजर करते हैं वो take in always in metre. हम किस में लेते हैं? मीटर के अंदर लेते हैं। एफ की जो वैल्यू है किस में लेते हैं हम? ऑलवेज मीटर के अंदर लेते हैं। ऑलवेज मेजर इन मीटर। किस में करनी है हमें? मीटर में मेजरमेंट करनी है उसकी। अगर आप सेंटीमीटर में करते हो तो उसको क्या करना पड़ेगा आपको? सेंटीमीटर से मीटर में कन्वर्ट करना पड़ेगा। यानी कि ये जो एफ है हमारा, ये किस में होना चाहिए? मीटर के अंदर होना चाहिए। अगर एफ मीटर में है तो हमारी क्या निकल जाएगी? यूनिट निकल जाएगी। किस पावर क्या आ जाएगा हमारा? डायोप्टर के अंदर आ जाता है। ठीक है, अब जो पावर है हमारी वो क्या होती है? प्लस भी हो सकती है और माइनस भी हो सकती है। क्यों? उसका भी एक रीजन है हमारे पास। अगर आप ये नोट करना चाहते हैं तो एक बार नोट कर सकते हैं। ठीक है, उसके बाद हम आगे का स्टडी करेंगे।
हमने अभी थोड़ी देर पहले ही मैंने जैसे ही वीडियो स्टार्ट किया था उस टाइम हमने, मैंने आपको बताया था कि जो कन्वेक्स लेंस है, कौन सा लेंस? कन्वेक्स। कौन सा लेंस भी? कन्वेक्स लेंस की जो हमारी फोकल लेंथ होती है, किसकी? कन्वेक्स की, वो कैसी होती है? पॉजिटिव, पॉजिटिव फोकल लेंथ होती है। और कनकेव की जो होती है हमारी, किसकी? कनकेव की, वो कैसी होती है? नेगेटिव फोकल लेंथ होती है। कनकेव की नेगेटिव, कन्वेक्स की पॉजिटिव। क्यों? देख लेते हैं एक बार। ये हमारे पास कौन सा लेंस है? कन्वेक्स। कौन सा है? कन्वेक्स। यहां से रे ऑफ लाइट पैरेलल आई, इधर गई। यहां पे क्या है? ऑप्टिकल सेंटर। अगर ये क्या है हमारे पास? ऑब्जेक्ट, ठीक है। रे ऑफ लाइट कैसे जा रही है? ऐसे। तो हम किसकी दिशा के अंदर मेजरमेंट करते हैं? साइन कन्वेंशन के अकॉर्डिंग आपने स्टडी किया हुआ है। अगर हम यहां से ये इधर का डिस्टेंस मेजर करते हैं, ये क्या हमारा एफ, तो ये क्या है? फोकल लेंथ। इन दोनों के बीच की क्या है? फोकल लेंथ। अगर हम इंसिडेंट रे की डायरेक्शन में जाते हैं तो फोकल लेंथ कैसी होती है? पॉजिटिव। सॉरी, अगर हम रे ऑफ की डायरेक्शन में ट्रेवल करते हैं या मेजर करते हैं तो हमारा जो भी मेजरमेंट किया जाता है वो कैसा आता है? हम पॉजिटिव लेते हैं। ये साइन कन्वेंशन में हमने स्टडी किया हुआ है। अगर आपने अभी तक भी वो वीडियो नहीं देखी तो मैं आई बटन पे उसका भी लिंक प्रोवाइड करा देता हूं, आप चाहें तो उसको देख सकते हैं। अगर ये आता है तो इसका कैसा आएगा? यहां से जब हम इस तरफ मेजर कर रहे हैं, इंसिडेंट रे की डायरेक्शन में है तो कैसा लेंगे? पॉजिटिव। तो अब ये हमारे पास लेंस कौन सा है? कन्वेक्स, तो इसलिए हमने कैसा लिया? पॉजिटिव। और अगर हम डाइवर्जिंग लेंस लेते हैं या कनकेव लेंस लेते हैं, कैसा लेते हैं? कनकेव। ये हमने इस प्रकार से लिया। यहां से एक रे ऑफ लाइट आएगी पैरेलल और ये क्या करता है? उसको डाइवर्ज कर देता है और ये पीछे हमने एक्सटेंड करना पड़ता है। तो यहां पर क्या है? ये फोकल लेंथ, ये क्या है? ऑप्टिकल सेंटर। रे यहां से जाती, रे इधर से गई, यहां से हम यहां पर क्या करते हैं? फोकल लेंथ मेजरमेंट करते हैं। तो ये कैसी आएगी? अपोजिट दिशा में मेजर कर रहे हैं, किसके? इंसिडेंट रे के। तो कैसा लेते हैं? नेगेटिव लेते हैं। कैसा लेते हैं? नेगेटिव। ये बात I hope आप सभी को समझ में आ गई होगी कि कनकेव के अंदर हम फोकल लेंथ नेगेटिव क्यों लेते हैं और कन्वेक्स में पॉजिटिव क्यों लेते हैं। ठीक है, अब इसके अकॉर्डिंग जो हमारी power of lens है वो किसका मीन कैसी हो सकती है? पॉजिटिव भी हो सकती है और नेगेटिव भी हो सकती है। क्यों? क्योंकि पावर का फॉर्मूला हमारे पास क्या है? फोकल लेंथ पे डिपेंड करता है। अगर फोकल लेंथ पॉजिटिव तो पावर कैसी आ जाएगी? पॉजिटिव। और अगर फोकल लेंथ की वैल्यू हमारी कैसी है? नेगेटिव है, तो कैसी आ जाएगी? प्लस माइनस। और क्या आ जाएगी? डायोप्टर। तो पावर हमारी जो होती है वो किस में आती है? प्लस में भी आती है और माइनस में भी आती है, यानी कि प्लस माइनस डायोप्टर। आप जब आईज के लिए हमारी जब वीकनेस आ जाती है, आंखों में प्रॉब्लम आ जाती है, तो डॉक्टर के पास चश्मे के लिए जाते हैं, ठीक है, गॉगल्स के लिए जाते हैं, लेंसेज के लिए जाते हैं, तो वो क्या कहता है आपको कि आपकी जो चश्मा है, ठीक है, या जो लेंसेज है उसका नंबर क्या है हमारे पास, वो कहता है प्लस वन या माइनस टू, कुछ भी बोल सकता है। तो इसका मीन क्या है, अगर वो प्लस में बोलता है तो आपके पास कौन सा लेंस लगेगा, कन्वेक्स लेंस लगेगा। और अगर आप माइनस में बोलते हैं तो कौन सा लगेगा, कनकेव लगेगा। ठीक है, वो अलग-अलग डिजीज के अकॉर्डिंग होता है कि कनकेव लगेगा कन्वेक्स, वो हम आगे वीडियो आएंगी तब स्टडी करेंगे। ठीक है, I hope आपको POWER OF LENS के बारे में कंप्लीटली जानकारी मिल गई होगी। अगर आपको इसमें कोई और प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स करके पूछ सकते हैं। ठीक है, तो ये था भी हमारा पावर का टॉपिक। इसके अंदर एक छोटी सी बात और रहती है हमारी, हमारी जो लेंसेज होते हैं, चाहे वो हम, अगर आप ये नोट करना चाहते हैं तो नोट कर सकते हैं, वो क्या रहती है, जैसे हमारे पास लेंसेज हैं, एक हमारे पास ये लेंस है, ठीक है, और एक लेंस ये है, एक क्या है थिक है और एक क्या है थिन है, यानी कि एक तो मोटा है, क्या है थिक, कैसा है थिक है, और दूसरा कैसा है थिन है, ये कैसा है थिन है, यानी कि पतला है, एक पतला लेंस है और एक कैसा है मोटा है। हैं दोनों कौन से कन्वेक्स लेंस हैं, दोनों के दोनों कौन से हैं कन्वेक्स लेंस, दोनों के दोनों कौन से हैं कन्वेक्स लेंस। तो इनके अंदर क्या मोटा और पतला, थिक और थिन होने से क्या उनकी फोकल लेंथ पर इफेक्ट पड़ता है? यस पड़ता है। जो हमारा थिक होता है उसकी जो फोकल लेंथ होती है वो क्या होती है हमारी शॉर्ट होती है। कैसी होती है? शॉर्ट होती है। थिक लेंस के पास क्या होती है हमारी जो फोकल लेंथ होती है क्या होती है हमारी शॉर्ट होती है। तो क्या होती है इसकी शॉर्ट फोकल लेंथ। कैसी होती है? शॉर्ट फोकल लेंथ होती है। मीन अगर कोई लेंस जितना ज्यादा मोटा होता जाता है हमारा तो उसकी फोकल लेंथ भी क्या होती जाती है, कम होती जाती है। मीन अब यहां से इसका फोकल लेंथ छोटी होने का मतलब क्या है, पावर का फार्मूला हमारे पास क्या था, वन बाई में एफ। क्या था, वन बाई में एफ। और ये कौन सा लेंस है, कन्वेक्स है, तो कैसा रहता है, कन्वर्ज करता है। और कन्वेक्स के केस में फोकल लेंथ कैसी आती है हमारी, पॉजिटिव। ठीक है, कैसी आती है, पॉजिटिव आती है। तो अगर इसकी फोकल लेंथ कम होती जाएगी यानी कि ये वैल्यू, तो पावर क्या होती जाती है, बढ़ती जाती है। यानी कि हम जितना मोटा करते जाएंगे इसको तो इसकी पावर भी क्या होती जाएगी, बढ़ती जाएगी। किस चीज की, कन्वर्जिंग पावर। समझ में आई भी बात। उसके बाद क्या कहते हैं, अगर हमारा थिन है, कैसा है, थिन, थिन लेंस, तो क्या हो जाएगा, फोकल लेंथ क्या हो जाएगी, ज्यादा हो जाएगी, लार्जर हो जाएगी। क्या हो जाएगी, लार्ज फोकल, फोकल लेंथ कैसी होती है, बड़ी फोकल लेंथ होती है। अब एफ की वैल्यू रहेगी तो पॉजिटिव ही, लेकिन चेंजेस क्या आता है, अब एफ की वैल्यू क्या है, बड़ी है, तो पावर क्या हो जाएगी हमारी, कम हो जाएगी। ठीक है, तो किसी की भी जो थिकनेस है, मोटा और पतला होना क्या करता है, वो हमारा डिपेंड करता है कि वो पावर उसकी कम होगी या ज्यादा होगी। अगर लेंस थिक है, मोटा है, थिक है, तो क्या होगा, power of lens क्या होती है हमारी, ज्यादा होती है। क्या होती है, ज्यादा होती है। और अगर थिन है तो power of lens क्या होती है हमारी, क्या होती है, कम होती है। ठीक है, तो ये हमारी इस प्रकार से चलती रहती हैं, क्योंकि फोकल लेंथ क्या हो जाएगी हमारी, थिक के अंदर शॉर्ट हो जाती है, एफ की वैल्यू छोटी हो जाती है, तो पावर क्या हो जाती है, बढ़ जाती है। क्या हो जाती है, बढ़ जाती है। आप ये माने अगर इसकी चौड़ाई बढ़ेगी, क्या बढ़ेगी, चौड़ाई बढ़ेगी, यानी कि थिकनेस बढ़ती है तो पावर भी बढ़ेगी। थिकनेस डिक्रीज, पावर भी डिक्रीज, क्या हो जाएगी, पावर भी डिक्रीज हो जाएगी। तो हम क्या लिख सकते हैं, लेंस थिकनेस क्या होगा हमारा, डायरेक्टली हो जाती है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है किसके, power of lens, of lens कह सकते हैं नहीं कह सकते, बिल्कुल कह सकते हैं। किस केस में, कन्वेक्स के केस में। किस केस के अंदर, कन्वेक्स के अंदर, कन्वेक्स लेंस। ठीक है, कन्वेक्स लेंस हमारे पास, क्योंकि अगर जैसे जैसे कि थिकनेस बढ़ती जाती है तो फोकल लेंथ क्या होती जाती है, छोटी होती जाती है, कम होती जाती है, शॉर्ट होती जाती है। और जब ये शॉर्ट होगी तो पावर क्या होती जाती है, बढ़ती जाती है। तो power of lens क्या हो जाती है हमारी, इंक्रीज। क्या होगी, इंक्रीज होगी। कैसी होती जाती है, इंक्रीज होती जाती है। तो ये था भी हमारा पावर से रिलेटेड। इसके बाद सिर्फ हमारा एक ही टॉपिक बचता है इस चैप्टर के अंदर, वो होता है combination of lens. और जब हम दो लेंसेज को कंबाइन करते हैं तो उनकी पावर भी क्या की जाती है, कंबाइन की जाती है। तो जब पावर को हम कंबाइन करते हैं, power of a combination lens, sorry मैंने साफ कर दिया, अगर आपने अभी तक ये नोट नहीं किया हो तो प्लीज एक बार बैक में जाके आप नोट करना चाहें तो वहां से कर सकते हैं। ठीक है, तो हमारे पास अब क्या आता है, combination of power of a combination, combination lens, power of combination of lens, यानी कि कोई भी हम दो लेंस लें या तीन लेंस लें तो क्या उनकी पावर ऐड होगी या कैसे होगी। तो उसके लिए एक फार्मूला आता है हमारा पावर, टोटल पावर। जो भी हमने लेंस लिए हैं, power of first lens plus power of second lens plus ऐसे मीन आपने जितने भी आपने उसके अंदर लेंस जोड़े हैं उन सभी की पावर को क्या कर दो आप, ऐड कर दो, तो क्या निकल जाएगी हमारे पास, टोटल पावर निकल जाती है। अब इसके अंदर हमारे पास जैसे कन्वेक्स लेंस है, कैसा लेंस है, कन्वेक्स लेंस है। कन्वेक्स लेंस के अंदर फोकल लेंथ हमारे अभी हमने स्टडी किया तो कैसी होती है, पॉजिटिव होती है। कन्वेक्स के अंदर कैसी होती है हमारी फोकल लेंथ, पॉजिटिव, और कनकेव के अंदर नेगेटिव। अगर ये फोकल लेंथ पॉजिटिव है तो पावर भी कैसी हो जाएगी, पॉजिटिव, और इसमें कैसी हो जाएगी, नेगेटिव, राइट, बिल्कुल राइट। और अगर हम दो लेंसों को जोड़ते हैं, एक हमारा कन्वेक्स और एक है हमारा कनकेव, एक एग्जाम्पल के रूप में मान लेते हैं कि इसकी पावर हमारे पास प्लस टेन डायोप्टर, क्या है, कन्वेक्स लेंस है हमारे पास, उसकी पावर है टेन डायोप्टर प्लस आएगा सिंबल, क्योंकि कैसा लेंस है, कन्वेक्स लेंस है। उसके बाद हमने कनकेव लेंस लिया, उसकी पावर गिवन है हमारे पास माइनस फाइव डायोप्टर, क्या है, फाइव डायोप्टर। तो आपकी टोटल पावर क्या होगी इन दोनों लेंसेज के कारण, तो कर दो ऐड, पी क्या हो जाता है, प्लस का टेन माइनस फाइव, तो क्या बचती है, फाइव डायोप्टर। तो क्या आ जाती है हमारे पास, कॉम्बिनेशन के रूप में हमारी क्या निकल जाती है, टोटल पावर निकल जाती है। इस प्रकार से हम किन्हीं भी लेंसेज की, चाहे वो कन्वेक्स हो या कनकेव हो, किसी भी लेंस की पावर कैलकुलेट कर सकते हैं, चाहे आपको दो लेंस लगाए गए हों या थ्री लेंसेज का यूज किया गया हो, आप कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। हमें क्या करना है, सिर्फ पावर को ऐड करते जाना है, ठीक है, according to their science, right. यही था अभी आज का हमारा टॉपिक power of lens, और इसी के साथ हमारा रिफ्रैक्शन वाला जो ये चैप्टर था वो कंप्लीट होता है, ठीक है। नेक्स्ट चैप्टर के अंदर हम नेक्स्ट लेसन को स्टार्ट करेंगे, ठीक है। इसी के साथ मुझे विदा दीजिए। I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपने नॉलेज गेन की हो और कुछ समझ में आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स को शेयर भी कीजिए। अगर आपको इसके अंदर कोई कमी लगे तो आप डिसलाइक कर सकते हो, लेकिन प्लीज़ जब भी आप डिसलाइक करें तो हमें कमेंट्स में ज़रूर बताइए कि आपने डिसलाइक क्यों किया, ताकि हम उस गलती को सुधार सकें और आपके लिए एक अच्छा सा कंटेंट बना सकें। आपको जो भी गलती लगती है डिसलाइक करना आपको करिए, बिल्कुल करिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। लेकिन अगर अच्छी लगती है तो लाइक भी कीजिएगा, ठीक है। और अगर डिसलाइक करें तो प्लीज़ उसकी प्रॉब्लम ज़रूर बताइएगा ताकि हम अपनी प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर सकें। इसी के साथ मुझे विदा दीजिए, फिर मिलते हैं नेक्स्ट टाइम नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank You.